Rahul Gandhi ने London स्थित थिंक टैंक Chatham House में एक व्याख्यान देते हुए कह दिया कि RSS एक कट्टरपंथी और फांसीवादी संगठन है जिसने मूल रूप से भारत के सभी संस्थानों पर कब्जा कर लिया है। Rahul Gandhi ने यह भी कहा कि RSS को एक सीक्रेट सोसाइटी कहा जा सकता है जिसे Muslim Brotherhood की तर्ज पर बनाया गया है। लेकिन वास्तव में Muslim Brotherhood है क्या और क्या इसका भारत से कोई संबंध है? आखिर Rahul Gandhi को Muslim Brotherhood की क्यों याद आई? उन्होंने ये कंपेरिजन क्यों रखा? दरअसल Muslim Brotherhood एक अंतर्राष्ट्रीय इस्लामवादी संगठन है जिस पर कुछ मुस्लिम देशों सहित कई देशों द्वारा प्रतिबंध लगा दिया गया है। इस पर कई मीडिया रिपोर्ट्स आई हैं। इंडिया टुडे ने अपनी एक रिपोर्ट लिखी है और इस रिपोर्ट में इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के हवाले से लिखा गया है कि Muslim Brotherhood को 1928 में हसन अल बन्ना द्वारा मिस्र के इस्माइलिया में एक धार्मिक राजनीतिक संगठन के रूप में स्थापित किया गया था। इसने एक स्वस्थ आधुनिक इस्लामी समाज के लिए कुरान और हदीस की वापसी की वकालत की। यह संगठन शुरू में सामाजिक सेवाओं में सक्रिय था, लेकिन 1930 के दशक में मिस्र की सत्तारूढ़ वफद पार्टी का विरोध करते हुए राजनीतिक क्षेत्र में उतरा। Muslim Brotherhood का इतिहास भी आपको बताते हैं। Muslim Brotherhood की एक सशस्त्र शाखा राजनीतिक हत्याओं सहित विभिन्न हिंसक कृत्यों से जुड़ी हुई है। मिस्र सरकार ने समूह को भंग करने की योजना बनाई, लेकिन Muslim Brotherhood ने 1948 में तत्कालीन मिस्र के प्रधानमंत्री महमूद फहमी अल नुकराशी की हत्या कर दी। इसके कुछ समय बाद Muslim Brotherhood के संस्थापक हसन अल बाना की हत्या कर दी गई थी। Muslim Brotherhood ने 1954 में मिस्र के राष्ट्रपति गमाल अब्देल नासिर की हत्या करने की भी कोशिश की। इसके परिणाम स्वरूप समूह के खिलाफ कार्रवाई हुई और इसके 6 नेताओं को राजद्रोह के लिए सजाए मौत दी गई। 1980 के दशक में मिस्र में हुए चुनाव में Muslim Brotherhood ने भी हिस्सा लिया। 2000 में Muslim Brotherhood के सदस्यों ने निर्दलीय उम्मीदवारों के रूप में 17 सीटें जीती। जनवरी 2011 में होस्नी मुबारक सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन हुए और Muslim Brotherhood ने उनका समर्थन किया। होस्नी मुबारक ने राष्ट्रपति के रूप में इस्तीफा दे दिया और Muslim Brotherhood ने एक राजनीतिक दल का गठन किया और इसके अध्यक्ष मोहम्मद मुर्सी बने। 2013 में मोहम्मद मुर्सी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन हुए और सैकड़ों लोग मारे गए। मिस्र के सैन्य प्रमुख general Abdel Fattah al Sisi ने संविधान को निलंबित कर दिया और मुर्सी सरकार को हटा दिया। मिस्र ने Muslim Brotherhood पर भारी कार्रवाई शुरू कर दी, जिसके सैकड़ों समर्थकों को दोषी ठहराया गया और मौत की सजा दी गई। Muslim Brotherhood की बात इसलिए आज याद हो गई क्योंकि Rahul Gandhi ने RSS से इसे कंपेयर कर दिया। Muslim Brotherhood पर बैन भी लगा हुआ है। Muslim Brotherhood को न केवल मिस्र में जहां इसकी स्थापना हुई थी, बल्कि कई अन्य देशों में सरकारी कार्रवाई का सामना करना पड़ा। ऑस्ट्रियाई संसद ने 8 जुलाई 2021 को नए आतंकवाद विरोधी कानून को मान्यता दी। इस कानून के तहत ऑस्ट्रिया Muslim Brotherhood पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला यूरोपीय देश बन गया। रूस के सुप्रीम कोर्ट ने 2003 में Muslim Brotherhood को आतंकवादी संगठन बताते हुए इस पर प्रतिबंध लगा दिया था। 2015 तक Muslim Brotherhood को अपने आतंकी संबंधों के कारण बहरीन, मिस्र, सीरिया, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात की सरकारों द्वारा एक आतंकवादी संगठन माना गया। कई देशों ने इसे बैन किया है। Muslim Brotherhood और भारत, इसका क्या कनेक्शन है? क्या यहाँ भी सक्रिय है?
हालांकि Rahul Gandhi ने एक ही सांस में RSS और Muslim Brotherhood का जिक्र किया, लेकिन अतीत में इस्लामिक संगठन पर भारत के हितों के खिलाफ काम करने का आरोप लगाया गया है। विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया कि सितंबर 2021 में Muslim Brotherhood द्वारा भारत की छवि को नुकसान पहुंचाने और देश की प्रमुख हस्तियों को बदनाम करने के लिए एक अभियान शुरू करने की सूचना मिली थी। पिछले साल जनवरी में कई मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया कि Muslim Brotherhood ने भारत की अहिंसक छवि को एक कट्टरपंथी देश के रूप में बदलने की कोशिश की। ट्विटर पर #BycottIndianProducts hashtag trend कराया गया, जिसके पीछे Muslim Brotherhood के होने की बात कही गई। Rahul Gandhi के बयान के बाद से देश भर में इसकी चर्चा हो रही है, इसकी निंदा भी हुई, आलोचना भी हुई। RSS और Muslim Brotherhood का नियमों से लेकर संस्था के गठन तक कोई संबंध नहीं है, पर राहुल की यह तुलना निश्चित तौर पर आलोचना का विषय बन गई है।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।